तो क्या वाकई में Nitish Kumar अपनी पार्टी जदयू का विलय आरजेडी में करने वाले हैं और इसी के डर से जदयू के कई विधायक भाजपा के संपर्क में आ गए हैं और वो जदयू के विधायक भाजपा वालों से कह रहे हैं कि आप लोग हमको अपना लीजिए। आप समझिएगा इस बात को, उपचुनाव में गोपालगंज के और मोकामा के तेजस्वी यादव बिजी हैं। Nitish Kumar वीडियो संदेश जारी करके कह रहे हैं कि आप लोग महागठबंधन को वोट दीजिएगा और उसके बाद उड़ते उड़ते ये खबर चलने लगती है कि Nitish Kumar कभी भी अपनी पार्टी का विलय आरजेडी में कर सकते हैं और इसी बात से जदयू के जो जीते हुए विधायक हैं वो नाराज हैं और वो इसीलिए नाराज है क्योंकि कई ऐसे विधायक हैं जिन्होंने अपने विधानसभा में आरजेडी का विरोध करके वोट पाया है। मतलब ये कि सुशील मोदी अब एक ऐसा बम फोड़ चुके हैं गोपालगंज में जाकर जो अगर Nitish Kumar और तेजस्वी यादव के खिलाफ चल जाए तो वाकई में उनकी पार्टी में दिक्कत हो सकती है। सुशील मोदी गोपालगंज जाते हैं और गोपालगंज जाकर वो एक बहुत बड़ा बयान देते हैं और बयान ये है कि बहुत जल्द ही जदयू के जो विधायक हैं वो भाजपा में शामिल हो जाएंगे और कई विधायक तो भाजपा से संपर्क कर चुके हैं और उन्होंने सारी अंदर की बातों को भाजपा को बता दिया है। सुशील मोदी कहते हैं कि देखिए, बात मिला जुला कर यह है कि Nitish Kumar जानते हैं कि अब अगली बार वो कभी भी मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे। Nitish Kumar को जब ये बात समझ में आ गई कि वो मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे तो वो जल्दी से जल्दी अपनी पार्टी का विलय चाहते हैं आरजेडी में कर देना, और जब पार्टी का विलय हो जाएगा तो देखिए जो सदन में है विधायकों की संख्या वो अपने आप बढ़ जाएगी और फिर दल बदल नहीं हो पाएगा। मतलब ये कि जदयू कहीं ना कहीं टूटने वाली है और Nitish Kumar के लिए सुशील मोदी ने कहा है कि वो आरजेडी के कदमों में बिछे हुए हैं और वो कभी भी अपनी पार्टी का विलय आरजेडी में कर देंगे और इसी के चलते जदयू के कई सारे विधायक और जदयू के कई सारे वरिष्ठ नेता भाजपा से संपर्क करके कह रहे हैं कि आप लोग हमको अपना लीजिए। गोपालगंज उपचुनाव में सुशील मोदी प्रचार करने गए थे और प्रचार करने के बाद जब वो मीडिया कर्मियों से बात कर रहे थे तो उन्होंने ये बम फोड़ दिया। अब ये बम फूटा तो देखिए सोशल मीडिया पर लोग अलग-अलग तर्क लिख रहे हैं। कोई कह रहा है कि वाकई में क्या जदयू के सारे जो विधायक हैं वो इस बात के लिए नाराज हैं कि आप अपनी पार्टी का विलय आरजेडी में कर रहे हैं। Nitish Kumar के देखिए उनके जो हाव भाव से ऐसा लग रहा है कि देखिए तेजस्वी यादव के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि तमाम इंटरव्यूज कह लीजिए, मंच पर कह लीजिए, भाषण देते वक्त कह लीजिए, वो हर बात यही कह रहे हैं कि हमको अब युवाओं को आगे बढ़ाना है और उनका सीधा सीधा इशारा होता है तेजस्वी यादव पर। मतलब ये कि सुशील मोदी हो सकता है कि तेजस्वी यादव के साथ मिलकर आरजेडी में अपनी पार्टी का विलय कर लें और अगर ऐसा सुशील मोदी ने जो कहा है वो अगर सच साबित हो गया तो कहीं ना कहीं जदयू के कई ऐसे नेता हैं, जदयू के कई ऐसे विधायक हैं जो पार्टी को छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। अब आप सोचेंगे कि कैसे? इसका जवाब यह है कि देखिए जदयू ने लालू यादव के खिलाफ राजनीति करनी शुरू की दी थी। लालू यादव के राज को इन लोगों ने जंगल राज कहा और उसके बाद अपने वोटरों को कहा कि आप लोग हमको वोट दीजिए। और कई ऐसे नेता हैं जो जदयू में हैं लेकिन वो लोग लालू यादव से बिल्कुल भी उनके विचारों से इत्तेफाक नहीं रखते हैं। और अब जब Nitish Kumar और तेजस्वी यादव का मिलन हो गया है, अब जब Nitish Kumar और तेजस्वी यादव एक साथ उठ बैठ रहे हैं, तो जदयू के वो बड़े नेता या फिर जदयू के वो जीते हुए विधायक एकदम से परेशान हो गए हैं कि उनको अगली बार चुनाव में वोट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। कई नेता इसलिए भी परेशान है कि देखिए उनका टिकट हो सकता है कि कट जाए। और इन तमाम बातों को मिला जुला कर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अगर वाकई में Nitish Kumar के विधायकों को ऐसी भनक लगी है कि Nitish Kumar अपनी पार्टी का विलय करने वाले हैं आरजेडी में, तो कहीं ना कहीं कोई बड़ा खेला हो सकता है और जदयू टूट भी सकती है। सुशील मोदी के इस बयान के बाद एकदम राजनीति का जो बाजार है वो गर्म हो गया है। चर्चाएं इस बात को लेकर शुरू हो गई हैं कि क्या वाकई में सुशील मोदी ने जो कहा है वो सच है, और अगर सच है तो अब कोई बड़ा नया खेला देखने को मिल सकता है। बाकी देखिए Nitish Kumar और तेजस्वी यादव क्या करेंगे इस पर कोई बात भी सार्वजनिक नहीं है ऑफिशियली, लेकिन सुशील मोदी ने जो तर्क दिया है वो कहीं ना कहीं हो सकता है कि सच हो। इस पर कोई अपडेट आएगी तो आपको हम इतला करेंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।